हेलो दोस्तों, आज मैं आप लोगों के लिए छत्तीसगढ़ स्वास्थ्य विभाग के अंतर्गत जारी किए गए Official notification की जानकारी लेकर आया हूं। जी हां दोस्तों, यहां पर आपको second ANM, nursing officer, physiotherapist, ophthalmic assistant, medical officer, staff nurse, technical assistant, audiometric, technical assistant, hearing impaired children, counsellor blood bank, security guard और सेक्रेटरियल असिस्टेंट एसएनसीयू के लिए विभिन्न पोस्ट निकाली गई हैं, जिसके लिए इच्छुक और पात्र उम्मीदवार ऑफलाइन के माध्यम से आवेदन कर सकते हैं। आवेदन फॉर्म आपको कहाँ मिलेगा, कैसे आवेदन करना है, कौन कौन से डॉक्यूमेंट सबमिट करना होगा, इनकी सारी जानकारी इस वीडियो में कवर करने वाले हैं, तो वीडियो के लास्ट तक बने रहिएगा। और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। यहाँ पर आपको सरकारी नौकरी से रिलेटेड वीडियो की अप टू डेट जानकारियाँ मिलती रहेंगी। जैसे कि दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं CMHO ऑफिस जिला बीजापुर के अंतर्गत 23 अगस्त 2023 को एक नोटिफिकेशन जारी की गई है, जिसमें राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन के अंतर्गत विभिन्न पदों की संविदा भर्ती के लिए विज्ञापन जारी किया गया है, जिसके लिए इच्छुक और पात्र उम्मीदवार स्पीड पोस्ट या रजिस्टर्ड डाक के माध्यम से आवेदन नहीं करना है, वे अभ्यर्थी स्वयं इनके द्वारा जो निर्धारित तिथि दी गई है उसमें उपस्थित होकर जमा कर सकते हैं। तो ध्यान रखिएगा दोस्तों, आपको स्वयं उपस्थित होकर वहां पर जमा करना होगा। यहाँ पर इनके पोस्ट डिटेल दी गई है, यानी कि इस पद के लिए कितनी सैलरी दी गई है, कितने कितने पोस्ट निकाले गए हैं और उनकी शैक्षणिक योग्यताएं क्या रखी गई हैं। यहाँ पोस्ट वाइज दिया गया है। आप जिन पदों पर आवेदन करना चाहते हैं यहाँ से उनकी जानकारियाँ देख लीजिएगा। जैसे कि ANM की बात करें तो बारह हज़ार रुपये सैलरी रखी गई है, टोटल तेईस पोस्ट निकाली गई हैं, जिसमें कैटेगरी वाइज अलग अलग बांटा गया है। एजुकेशन क्वालिफिकेशन की बात करें तो बारहवीं पास होने के साथ साथ ANM पास होना चाहिए। इसके अलावा छत्तीसगढ़ नर्सिंग काउंसिल से जीवित पंजीयन भी होना मांगा गया है। इसी तरह से nursing officer, ophthalmic assistant, medical officer आदि की जानकारी दी गई है, आप यहाँ से चेकआउट कर लीजिएगा। और दोस्तों इस भर्ती से संबंधित जितनी भी जानकारियाँ या नोटिफिकेशन जारी की जाएगी, आप इनके Official website का अवलोकन करके कर सकते हैं। इस जॉब नोटिफिकेशन के पीडीएफ फाइल का लिंक और इनके Official website का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, या आप हमारे टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करके वहाँ से भी डायरेक्ट पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। दोस्तों जॉब से रिलेटेड जितने भी पीडीएफ फाइल होते हैं हम अपने टेलीग्राम पर डेली पोस्ट करते हैं, चाहो तो आप ज्वाइन कर सकते हो। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं इन पदों पर आवेदन करने के लिए आपको कब कब आना होगा। तो यहाँ पर देखिए medical officer, secretarial assistant, physiotherapist और ऑप्थेल्मिक असिस्टेंट के लिए 11 सितंबर 2023 को सुबह साढ़े दस बजे से लेकर एक बजे के बीच में आपको आवेदन करना होगा और आवेदन भरकर जमा भी करना होगा। इसके अलावा 12 सितंबर को इनके पात्र पात्र की सूची और दावपत्ति के निराकरण से संबंधित जानकारियाँ आपको भरनी होगी, अगर आपको कोई आपत्ति होगी तो। इसके अलावा जो पात्र अभ्यर्थी होंगे उनके कौशल परीक्षा की सूची आदि प्रकाशन किया जाएगा। इसी तरह से सेकेंड ANM की बात करें तो तेरह सितंबर को रखी गई है। टेक्निकल असिस्टेंट, काउंसलर और सिक्योरिटी गार्ड के लिए इक्कीस सितंबर को रखा गया है। इसके अलावा staff nurse और नर्सिंग ऑफिसर के लिए पच्चीस सितंबर को दी गई है। आपके आप जिन पदों पर आवेदन करना चाहते हैं उसके आधार पर इनके द्वारा दिए गए तिथियों पर आवेदन कर सकते हैं। यहाँ पर इनके द्वारा कुछ नियम और शर्तें दी गई हैं जिसे आपको आवेदन करने से पहले जरूर पढ़ लेना है। जैसे कि इन पदों पर आवेदन करने के लिए छत्तीसगढ़ राज्य का मूल निवासी होना मांगा गया है, यानी कि आप छत्तीसगढ़ राज्य के किसी भी जिले में रहते होंगे तो आप आवेदन कर सकते हैं। और आवेदन पत्र के साथ अपने पद के अनुसार जो भी आप डॉक्यूमेंट सबमिट करिए उनको आपको स्वयं द्वारा सत्यापित करके संलग्न करना है। यहाँ पर एग्जाम्पल दी गई है, यानी कि आपको अपने पद के अकॉर्डिंग आपको सबमिट करना होगा।
चलिए बात कर लेते हैं इनके सिलेक्शन प्रोसेस की। तो जो इनके द्वारा जो शैक्षणिक योग्यताओं के जो प्राप्तांकों का प्रतिशत मांगा गया है वो पैंसठ प्रतिशत अंक रखी गई है। वहीं पर अनुभव के लिए दस से लेकर पंद्रह अंक रखा गया है। अगर आप एनएचएम के अंतर्गत कार्य करते हैं तो आपको प्रति वर्ष तीन अंक का देने का प्रावधान रखा गया है। और अगर आप कोरोना काल के अंतर्गत लगातार छः महीनों का आप सेवा दिए हैं तो आपको दस बोनस अंकों का लाभ भी दिया जाएगा। तो दोस्तों इस तरह से शैक्षणिक योग्यता और अनुभव के आधार पर कौशल परीक्षा के लिए मेरिट सूची तैयार की जाएगी। जिन अभ्यर्थियों को कौशल परीक्षा के लिए बुलाया जाएगा, दिए गए निर्धारित अंकों से तीस प्रतिशत अंक लाना अनिवार्य है। यानी कि अगर सौ अंकों का कौशल परीक्षा ली जाती है तो उसमें आपको तीस अंक लाना अनिवार्य है, तभी आप पात्र माने जाएंगे। इस प्रकार से शैक्षणिक योग्यता, अनुभव और कौशल परीक्षा को मिलाकर अंतिम मेरिट सूची तैयार की जाएगी। इसी प्रकार नर्सिंग संवर्ग के लिए यहाँ पर दिया गया है, आप यहाँ से देख सकते हैं। सिक्योरिटी पर्सनल के लिए भी यहाँ पर दी गई है। इसके अलावा दोस्तों अगर आप एक से ज़्यादा पदों पर आवेदन करना चाहते हैं तो आपको अलग-अलग आवेदन फॉर्म भी भरना होगा। इसके अलावा अलग-अलग राशि भी जमा करनी होगी, यानी कि इन पदों पर आवेदन करने के लिए आपको आवेदन शुल्क भी जमा करना है। चलिए बात कर लेते हैं कि आवेदन शुल्क आपको कितना जमा करना है। तो यहाँ पर देखिए कैटेगरी वाइज बांटी गई है, यानी कि अगर आप पच्चीस हज़ार से कम वाले सैलरी पर आवेदन करते हैं और अगर आप दिव्यांग हैं, अनुसूचित जाति है या अनुसूचित जनजाति हैं तो आपको सौ रुपये का शुल्क भुगतान करना है। वहीं पर अगर आप पच्चीस हज़ार से ज़्यादा वाले सैलरी पर आवेदन करते हैं तो आपको दो सौ रुपये का शुल्क भुगतान करना है। पिछड़ा वर्ग और महिलाओं की बात करें तो यहाँ पर दो सौ रुपये का शुल्क भुगतान करना है और पच्चीस हज़ार से ज़्यादा वाले सैलरी पर आवेदन करते हैं तो आपको तीन सौ रुपये का शुल्क भुगतान करना है। जनरल की बात करें तो पच्चीस हज़ार से कम वाले सैलरी पर आवेदन करते हैं तो तीन सौ रुपये का डिमांड ड्राफ्ट बनवाना है। वहीं पर अगर पच्चीस हज़ार से ज़्यादा वाले सैलरी पर आवेदन करते हैं तो आपको चार सौ रुपये का शुल्क भुगतान करना है। और आपको आवेदन शुल्क इनके नाम का जमा करना है तो यहाँ पर देखिए जो राष्ट्रीयकृत बैंक होंगे, जो बीजापुर के जो एसबीआई का जो ब्रांच है उनके नाम से आपको डिमांड ड्राफ्ट बनवाना पड़ेगा, तभी आपका आवेदन फॉर्म मान्य किया जाएगा। जैसे कि दोस्तों मैंने बताया था, इन पदों पर आवेदन करने के लिए छत्तीसगढ़ राज्य का मूल निवासी होना अनिवार्य है। अब इन पदों पर आवेदन करने के लिए कितना एज लिमिट मांगा गया है तो यहाँ पर देखिए नर्सिंग ऑफिसर के संविदा पदों के लिए न्यूनतम अठारह से लेकर सत्तर वर्ष के बीच में मांगा गया है और चिकित्सीय पद के लिए चौंसठ वर्ष रखा गया है, जिनके आयु की गणना एक जनवरी दो हज़ार तेईस की स्थिति में की जाएगी। और दोस्तों इसके अलावा भी यहाँ पर कुछ इंस्ट्रक्शन दिए गए हैं जिसे आपको आवेदन करने से पहले जरूर पढ़ लेना है। चलिए अब बात कर लेते हैं कि आवेदन फॉर्म आपको कहाँ मिलेगा। तो इसी जॉब नोटिफिकेशन के पीडीएफ फाइल में आवेदन करने का फॉर्मेट दिया गया है, जहाँ पर आप आवेदित पद का नाम, आवेदित संवर्ग का नाम, अपना नाम, पिता का नाम, जन्मतिथि, आयु से संबंधित जानकारियाँ, अपना पता और इसके द्वारा जो भी यहाँ पर जानकारी मांगी गई है उनको सफलतापूर्वक भरने के बाद और यहाँ पर डिमांड ड्राफ्ट की जानकारी भरनी होगी। इसके अलावा यहाँ पर आप जो भी डॉक्यूमेंट सबमिट करेंगे उनकी जानकारी यहाँ पर देनी है। तो दोस्तों इस तरह से आप आवेदन फॉर्म भर सकते हैं। अगर जानकारी अच्छी लगी हो तो लाइक करिएगा और इस जॉब से रिलेटेड कुछ भी क्वेरी होगी तो आप कमेंट भी कर सकते हैं। और इस तरह की जॉब नोटिफिकेशन की जानकारी सबसे पहले पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।